तो आज हम बात करेंगे आपका सेक्शन 76 ऑफ बीएनएस एक्ट के बारे में। अगर आईपीसी की बात करी जाए तो ये आईपीसी में सेक्शन तीन सौ चौवन बी था। ये बात करता था सेक्शन आपका डिसरोब की, कि अगर किसी आ, आ, कोई व्यक्ति जो है किसी फीमेल को डिसरोब करने की कोशिश करता था या कोशिश करता था तो ये सेक्शन लगता था। और अगर अब चेंजेस की बात करी जाए कि आईपीसी में और इसमें क्या चेंजेस है, तो आईपीसी में पहले ये सेक्शन आपका मजिस्ट्रेट ट्रायल था, यानी कि आपका एक मजिस्ट्रेट के आगे केस चलता था, पर अब ये कोर्ट ऑफ सेशन में चलता है, यानी कि सेशन जज के आगे केस चलता है बीएनएस के तहत। ये पहले इसकी जो बेल लगती थी वो आपका मजिस्ट्रेट के पास लगती थी, पर अब इसकी बेल जो है आपका कोर्ट ऑफ सेशन में लगती है। तीसरा इसमें सबसे मेजर चेंज ये आया कि पहले आईपीसी में ये सेक्शन सिर्फ एक आदमी के ऊपर लगता था, यानी कि अक्यूज हमेशा सिर्फ एक मेल होगा, बट अब ये सेक्शन हुसोएवर वर्ड इसमें ऐड कर दिया गया मैन वर्ड को हटाकर बीएनएस में, तो उसमें ये चेंजेस आए कि अब ये आपका मेल और फीमेल दोनों पे लगेगा, यानी कि तीन सौ चौवन बी जो है वो मेल और फीमेल दोनों पे लगेगा। अब बात करी जाए इसकी पनिशमेंट की, तो पनिशमेंट इसमें बात करी जाए तो मिनिमम पनिशमेंट में तीन साल है और मैक्सिमम पनिशमेंट में सात साल तक की दे रखी है, एंड फाइन तो लगेगा ही लगेगा, और ये नॉन बेलेबल तो पहले से है ही। बात करी जाए इस सेक्शन में है क्या, बात करता क्या है कि अगर कोई व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति या मेल या फीमेल हो, किसी लड़की को डिसरोब करने की कोशिश करता है, यानी कि उसके कपड़े उतारने की कोशिश करता है और उसे नंगा करने की कोशिश करता है या करता है भी है, तो ये सेक्शन पिक्चर में आता है।